हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। नई वैकेंसी लिस्ट कर दी गई है, PERMANENT POST की अस्थायी रूप की वैकेंसी लिस्ट कर दी गई है CENTRAL GOVT की तरफ से। तो आइए देखते हैं क्या वैकेंसी लिस्ट कर दी गई। आपके सामने ऑफिशियल साइट है। उससे पहले वीडियो पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको हमेशा latest update, notification, vacancy, paper result आती है, कंटिन्यूसली अपडेट कर रहे हैं। तो बात करें नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल से वैकेंसी लिस्ट कर दी गई है, एनआईबी में वैकेंसी आ चुकी है। Ministry of health and family welfare में वैकेंसी लिस्ट कर दी गई है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में आता है। यहाँ पर कैरियर पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन होगा और यहाँ 25 नवंबर 2020 को ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाला गया था। तो आइए देखते हैं क्या नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। बात की जा रही है नोएडा सेक्टर 62 में इनका हेड ऑफिस है, वहीं पर आपकी पोस्टिंग होने वाली है। PERMANENT POST की वैकेंसी लिस्ट कर दी गई है। अब यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है असिस्टेंट ग्रेड 1, एज रखा गया 30 साल, 5 पोस्ट की वैकेंसी है। यूआर में 2, ओबीसी में 2, एससी में 1 रखा गया है। असिस्टेंट ग्रेड 2 27 साल एज रखा गया, 5 पोस्ट की वैकेंसी है। यूआर में 2, ओबीसी में 2, एससी में 1 रखा गया है। जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की वैकेंसी निकाली गई है, 30 साल एज रखा गया है, 1 पोस्ट की वैकेंसी है जनरल के लिए। तो बात कर रहे हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बारे में, तो असिस्टेंट ग्रेड 1 के बारे में बात की जा रही है। ट्वेल्थ पास कर रखे हो, साथ में 60% मार्क्स आने चाहिए, साइंस स्ट्रीम से आपने कर रखा हो तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही साथ टाइपिंग भी ली जाएगी आपकी, 35 की इंग्लिश में आनी चाहिए या हिंदी में करेंगे तो 30 की आनी चाहिए। बात करें नोट में लिखा हुआ है, जो बच्चे ग्रेजुएशन कर रखे होंगे, साथ में कोई सर्टिफिकेट कोर्स कर रखे होंगे, एचआर में, अकाउंट्स में, कंप्यूटर साइंस में, उनको ज्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। यहाँ पर बात की जा रही है असिस्टेंट ग्रेड 2 के लिए, ट्वेल्थ पास कर रखे हो, 50% मार्क्स से, आर्ट से, कॉमर्स से, साइंस से, तो आप यहाँ फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही साथ टाइपिंग की स्पीड ली जाएगी 35 का इंग्लिश में और हिंदी करेंगे तो 30 की ली जाएगी। बात यहाँ फिर से लिखा जा रहा है ग्रेजुएशन कर रखे होंगे या कोई सर्टिफिकेट कोर्स कर रखे होंगे एचआर में, अकाउंट्स में, कंप्यूटर साइंस में, IT में, तो आपको प्रेफरेंस ज्यादा मिलेगा। सबसे लास्ट में जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का क्वालिफिकेशन दिया, आप यहाँ पढ़ सकते हैं, सभी का डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। बात करें फीस के बारे में तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी भी कैटेगरी के लिए पैसे नहीं रखे गए हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऑफलाइन फॉर्म फिलअप करना है, यहाँ पर एड्रेस दिया है, नोएडा सेक्टर में इनका हेडक्वार्टर है, वहीं पर आपको सेंड करना है। बात करें एज क्वालिफिकेशन कहाँ से काउंट किया जाएगा, जो लास्ट डेट है जो कि रखा गया है 2 फरवरी 2021, 2 फरवरी 2021 तक लास्ट डेट है। यहीं से आपका एज क्वालिफिकेशन सब कुछ काउंट किया जाएगा, आपके पास टाइम है अभी। और बात की जा रही है ऑफलाइन फॉर्म फिलअप करना है, सभी का डिटेल यहाँ मिल जाएगा, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया है। ये फॉर्म है, आपको फॉर्म सबमिट करना है, जो उनका एड्रेस है नोएडा सेक्टर 62 में आपको सबमिट करना है। तो ये कुछ डिटेल आपके सामने लेकर आए थे, उम्मीद करते हैं दोस्तों को शेयर कीजिएगा। अब बात करें क्वालिफिकेशन के बारे में, बहुत सारे बच्चे पूछेंगे जो क्वालिफिकेशन है, अगर आपके पास सिर्फ ट्वेल्थ है तो भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं असिस्टेंट ग्रेड 1 के लिए, ग्रेड 2 के लिए। बात की जा रही थी ग्रेजुएशन के लिए या सर्टिफिकेट के बारे में, तो वो कंपलसरी नहीं है, वो ऑप्शनल रखा गया। अगर आपके पास होगा तो आपको ज़्यादा वैल्यू मिलेगा, प्रेफरेंस आपका रखा जाएगा। लेकिन ट्वेल्थ भी पास कर रखे हो तो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फ्री सभी कैटेगरी के लिए। दोस्तों को शेयर कीजिएगा, तब तक के लिए good bye and take care.